आप सभी को नमस्कार। लास्ट लेक्चर में हमने व्यंजन संधि के बारे में पढ़ा था। आज हम विसर्ग संधि के बारे में पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हमें विसर्ग संधि की परिभाषा का ही पता होना चाहिए। तो इसमें जैसे कि हमें नाम से ही क्लियर है कि विसर्ग तो आएंगे ही, तो जो पहला पद है उसके अंत में विसर्ग हो और जो दूसरा पद है उसके प्रारंभ में स्वर या व्यंजन कुछ भी हो, तो इनमें संधि होने पर जब कोई विकार उत्पन्न होता है तो इसे विसर्ग संधि कहेंगे। जैसे एग्जाम्पल देखें, मन है प्लस बल, तो विसर्ग आए, बाद में आ गया व्यंजन, तो हो गया मनोबल। बही प्लस अंग, विसर्ग है, बाद में आया है स्वर, तो हो गया बहिरंग। अब विसर्ग संधि के भेद, तो इसके तीन भेद बताए गए हैं, उत्व विसर्ग संधि, सत्व विसर्ग संधि और ऋत्व विसर्ग संधि। तो सबसे पहले उत्व संधि को देखते हैं। इसमें क्या होगा कि अगर पहला जो पद है उसके अंत में अस्वर हो और उस अस्वर के बाद विसर्ग हो, या जो दूसरा पद है उसके प्रारंभ में किसी भी वर्ग वर्ग को हमने व्यंजन संधि के टाइम पे, जब हम व्यंजन संधि कर रहे थे हमने तब वर्ग भी देखे थे, तो किसी वर्ग का तीसरा, चौथा, पांचवा हो वर्ण या य, र, ल, व, ह, इनमें से कोई एक वर्ण हो तो जो विसर्ग है उसका उ हो जाएगा, तो जो अ और उ हैं वो मिलके उनका ओ हो जाता है। इनके एग्जाम्पल देखें, जैसे सरह प्लस वर, तो रह यानी कि अ की साउंड आ रही है, अ के साथ विसर्ग है। बाद में इनमें से जैसे हमने देखा कोई होना चाहिए तो वो व आ आ गया, तो जो अ और विसर्ग है उनका ओ हो जाएगा, तो बन गया सरोवर। ऐसे ही पुरह प्लस हित पुरोहित, मन है प्लस मय मनोमय, प्रथम प्रथम है प्लस अध्याय प्रथमो अध्याय, और मन है प्लस अनुकूल मनो अनुकूल। तो ये हो गई उत्व संधि। अब इसके बाद नेक्स्ट संधि सत्व संधि देखते हैं। इसमें क्या है कि प्रथम पद के अंत में अस्वर को छोड़कर कोई भी दूसरा दूसरा स्वर हो और उसके साथ विसर्ग हो, और जो दूसरा पद है उसके प्रारंभ में किसी भी वर्ण का तीसरा, चौथा, पांचवा या फिर य, र, ल, व इनमें से कोई भी वर्ण आ जाए तो विसर्ग को र हो जाएगा और जो उसके बाद वाला वर्ण है र उसके साथ चला जाएगा। जैसे आशी प्लस वाद, तो अ नहीं है इस बार, अ के अलावा दूसरा स्वर आया है और उसके साथ में विसर्ग है और व आ गया दूसरे पद का प्रथम, तो व के बाद र हो गया, तो हो गया आशीर्वाद। दुहु प्लस व्यवहार दुर्व्यवहार, आयु प्लस वेद आयुर्वेद, धनु प्लस धर धनुर्धर।
उसके बाद जो तीसरी संधि है रुत्व संधि, यदि प्रथम पद के अंत में किसी भी स्वर के बाद विसर्ग आ जाए और दूसरे पद के प्रारंभ में अगर त थ में से आएंगे तो जो विसर्ग हैं वो दंत्य स में बदल जाएंगे। च छ में से कुछ आएगा तो जो विसर्ग हैं वो तालव्य श में बदल जाएंगे और ट ठ में से आएंगे तो मूर्धन्य श में बदल जाएंगे। जैसे एग्जाम्पल नम है प्लस ते, तो त और थ में से आया है तो स में बदलना है, नमस्ते हो जाएगा। निहि प्लस च, च और छ में से आया तो श हो जाएगा निश्चय। धनु प्लस टंकार, ट और ठ में से आया तो श बनाना है हमें, धनुष टंकार हो जाएगा। चतुः प्लस टीका, ट हो तो श बनाना है, चतुष्टीका। आह प्लस चर्य, ये वाला च है तो श में बदलना है तो हो गया आश्चर्य। उसके बाद इसके अलावा भी हमारे पास कुछ नियम हैं तो हम उन्हें देख लेते हैं। यदि प्रथम पद के अंत में अ या आ इनमें से किसी के साथ विसर्ग आ जाए और दूसरे पद के प्रारंभ में क ख प फ में से इनमें से कोई आएगा तो जो विसर्ग है वो दंत्य स में बदल जाएगा। जैसे पुरह प्लस कार पुरस्कार, जैसे कोई भी आया है किसी के साथ भी विसर्ग आए हैं प्लस इनमें से कोई भी है जैसे तो क है पुरस्कार। भा प्लस कर भास्कर, नमः प्लस कार नमस्कार। जो दूसरा नियम बताया गया है इसमें क्या है कि जो प्रथम पद है उसमें अ आ को छोड़कर कुछ भी कोई भी आए और फिर उसके साथ विसर्ग हो, और दूसरे पद के प्रारंभ में क ख प फ म में से कोई वर्ण आए तो जो विसर्ग है वो मूर्धन्य श में बदल जाएंगे। जैसे दुहु प्लस कर दुष्कर, आयु प्लस मान आयुष्मान, बहि प्लस कृत बहिष्कृत। तो विसर्ग संधि में इतना ही था। आशा करती हूँ कि आप लोगों को समझ आया होगा। धन्यवाद।